बॉलीवुड की मशहूर एक्ट्रेस और मॉडल Gauahar Khan अपनी शादी के बाद से लगातार चर्चा में बनी हुई है। गौहर खान ने पिछले महीने 25 दिसंबर को Zaid Darbar के साथ निकाह किया था, लेकिन अपने वर्क कमिटमेंट के चलते गौहर को अपने पति से दूर शूटिंग के लिए जाना पड़ा था। लेकिन अब शादी के लगभग एक महीने बाद गौहर और ज़ैद अपने हनीमून पर निकल गए हैं। टीवी का यह प्यारा सा कपल उदयपुर में हनीमून मनाने पहुंचा है और वहां से अपनी कुछ तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर शेयर की है। राजस्थान के खूबसूरत शहर उदयपुर से कपल ने अपनी कुछ तस्वीरें शेयर की है, जिसमें गौहर और ज़ैद एक दूसरे के साथ quality time बिताते हुए टुक-टुक राइड का लुत्फ उठाते हुए नजर आ रहे हैं। इसके अलावा गौहर ने राजस्थानी फोक डांस का एक वीडियो भी शेयर किया और बताया कि वो ये ट्रिप को कितना एंजॉय कर रही है।
Yeah.
गौहर ने अपनी सोलो तस्वीरें भी शेयर की है और लिखा है, मिसेस बनने के बाद पहला मिनी हॉलिडे। उनकी ये तस्वीरें काफी खूबसूरत है। शादी के बाद ये पहली बार है जब गौहर और ज़ैद मुंबई से बाहर निकले हैं और दोनों ने इस मिनी हॉलिडे को जमकर एंजॉय भी किया। फैंस को गौहर और ज़ैद की शानदार केमिस्ट्री के साथ-साथ उदयपुर का शानदार नज़ारा भी काफी पसंद आ रहा है। आपको बता दें, गौहर और ज़ैद ने 25 दिसंबर 2020 को शादी की थी। इनकी मेहंदी हल्दी से लेकर शादी और रिसेप्शन तक की सारी तस्वीरें सोशल मीडिया पर काफी वायरल हुई थी। शादी के तुरंत बाद गौहर वेब सीरीज तांडव की शूटिंग के लिए लखनऊ रवाना हो गई थी। वहीं उनकी एयरपोर्ट से कुछ तस्वीरें भी काफी वायरल हुई थी। गौहर को इस वेब सीरीज में अपने अभिनय के लिए काफी प्रशंसा मिल रही है। उनके फैन से लेकर सेलिब्रिटी तक गौहर की एक्टिंग की काफी तारीफ भी कर रहे हैं। तो दोस्तों, आपको ज़ैद और गौहर की वेकेशन की ये पिक्स कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें gajab khabre.